प्रिजंट जीत और भारतिये जन्ता पार्टी को मिली जीरो सीठ के बाद बीजेपी इस हर्कत पे उतर आईए कि अब अरविंद केजरिवाल जी की हत्या करवाणा चाहती है वो वो अरविंद केजरिवाल जी को मारना चाहती है आज पुलिस की मौजूदगी में पुलिस के साथ भारतिय जनता पार्टी के गुंडे मुक्हे मंत्री जी अर्विंत के जिरिवाल जी के घर पे पहुँचाए गए उनका CCTV तोड़े गए उनके घर के और सब कुछ पुलिस की मौझूदगी में हुआ भारती जंता पार्टी के गुंड़ों ने किया जाके आज जाहिर सी बात है बहुत साफ दिख रहा था आज कि किस तरह से बहुत सोची समझी साजिश के तहट अरविंद केजरिवाल जी पे हमला किया गया आज का ये पूरा हमला बहुत सोची समझी साजिश के तह अरविंद केजरिवाल जी के उपर हमला किया गया उनकी हत्या कराने के लिए किया गया मैं बीजेपी को कहना चाहता हूं कि अरविंद केजरिवाल जी को हाथ लगाने की कोशिश मत करो तो इस तरह से हमला करके उनकी हत्या करवानी की साजिश करोगे ये देश बर्दास्त नहीं करेगा। आज भाती जंता पार्टी ने जिस तरह से जानलेवा हमला किया है। जान बूज के पुलिस लेके गई वहाँ पर बूम बेरियर के पास में। गुंडों को लेके गई, उनके CCTV कैमरे तुरवाए गए, उनके घर के बूम बेरियर तुरवाए गए, जो मैंने पहले का फिर से दोरा रहा हूं कि पंजाब में हार की वजह से पंजाब में zero seat मिली है भारतिय जनता पार्टी को और पंजाब में आमादवी पार्टी की परचेंड जीत हुई है, उससे पूरी तरह से बौकला गई है भारतिय जनता पार्टी और वो शाठी जी चुझणा में नहीं हरा पारी जब किसी तरह सेसे साजिष करकर के नहीं हरा पारी तो आब वो उनको को मरवाना चाहती है उनकी हत्या करना चाहती है यह बहुत खतरनाक खेल खेल रहे हैं भारती जंता-पाइटी वाले लोग और आज जो किया वह केवल और केवल अरविंद केजरवाल जी की हत्या का एक सड़यंत्र किया नहीं कि अब पूरा आज जो भुआ है कि अधिक्स तो बहाना है वास्ता में तो अर्विन के जिवाल जी को मरवाना इनका इराधा यह क्यों लेके गए हुआ पर कैसे किसी मुख्यमंत्री के दर्वाजे तक पहुचती है पुलिस इस देश में यह गुंडे इस तरह से पुचते है इस देश में केवल क्योंकि उनकी साजिशेव भारते जनता पार्टी पुलिस को साथ में लेके इस हत्या को अंजाम देना चा इसी से समझ में आता है ना कि पुलिस लेके गई है हत्या करवाने के लेके जरिवाल जी कि उनके दर्वाजे पे लेके गई है बीजेपी के गुंड़ों को आज तो आज तो सारे सिक्यर्टी केमरे तो दिये इसका मतलब साजिश कुछ बड़ी है सारा बूम बेरियर तो दिया कैसे सीम के घर के सामने का एकड़म गेट पे लगा हुआ बूम बेरियर तोड़ा जा सकता है इन हत्यारों को पुलिस लेके आई है बिलकुल कैसे ले गई पुलिस लेके गई है वहाँ पे पुलिस की मवजूदगी में हुआ है सारा कुछ बूम बेरियर तोड़ा गया है उनके घर के CCTV केमरे तोड़े गया है सब कुछ पुलिस की मवजूदगी में हुआ है बीजेपी के गुंड़े पूरा उतपात मचा र कि वे फिल्गू